नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी deepak पवार और इस मंच पर आपका स्वागत करता हूं। आज तक भारत में 16 महिलाएं मुख्यमंत्री बनी हैं, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? मतलब इससे पहले किसी भी राज्य में कोई भी महिला मुख्यमंत्री नहीं थी। तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है सुचेता कृपलानी, जिनका जन्म haryana राज्य के अंबाला में हुआ। अगर मैं बात करूं, इनका जन्म हुआ था 1908 में, 25 जून 1908 में इनका जन्म हुआ और 1 दिसंबर 1974 में इनका देहांत हुआ। अंबाला से इनका संबंध है और ये यूपी की मुख्यमंत्री बनी थी, याद रखिएगा, 1963 से 1967 के बीच में। और ऐसा करने वाली ये भारत की पहली महिला बन गई, क्या? यूपी की मुख्यमंत्री, याद रखिएगा जनाब। इससे पहले कोई भी महिला किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री नहीं थी, इसलिए इनको भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कहा जाता है। किस राज्य मुख्यमंत्री बनी? उत्तर प्रदेश। कब से कब तक? तिरसठ से सड़सठ के बीच में। और ये जब मुख्यमंत्री बनी तो अब सवाल आता है ये कहां से एमएलए बनी हुई थी? तो यूपी में एक विधानसभा सीट है, कानपुर विधानसभा सीट, तो यहां से ये इस समय एमएलए बनी हुई थी। अगर मैं इनके बारे में दो बात और बताना चाहूं आप लोगों को, सुचेता कृपलानी, याद रखिए 1940 में, 1940 में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय शाखा की, मैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला शाखा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला शाखा की स्थापना की, जिसका नाम था अखिल भारतीय महिला कांग्रेस। याद रखिए, तो आपसे पूछ लेगा अखिल भारतीय महिला कांग्रेस कब बनी? 1940। और इसकी स्थापना किसने की? सुचेता कृपलानी, जिनका संबंध अंबाला से है। और इसके साथ साथ ऐसा कहते हैं इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में अच्छे तरीके से भाग लिया, सक्रिय रूप से भाग लिया, जिसके चलते इनको एक साल जेल में भी रहना पड़ा था। और आपकी जानकारी के लिए एक बात और बताना चाहूंगा मैं यहां पर, सुचेता कृपलानी के पति का नाम है जे बी कृपलानी, जे बी कृपलानी, और ये भी कांग्रेस के सदस्य रहे हैं, याद रखिए। पूरा नाम है जीवटराम भगवान दास कृपलानी, जीवटराम भगवान दास कृपलानी। और जब भारत आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष यही थे, जो किन के पति हैं? सुचेता कृपलानी के। याद रखिए, उनको सुचेता मजूमदार भी बोलते हैं। तो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री, संबंध अंबाला से। ऐसी और जानकारी के लिए मिलते रहेंगे दोस्तों। राम राम।